आज मैं आपको ओल्ड बैंगल से पैन पॉट बनाना बताऊंगी जिसके लिए मैंने कुछ ओल्ड बैंगल ली हुई है अब देखे और मैंने फैविकॉल कुछ प्रश लिया हुआ है अब देखे सबसे पहले हमें एक बैंगल लेना है उसके पर फैविकॉल लगाना है हमें सबसे पहले इसमें फैविकॉल लगाना है उसके बाद एक के उपर एक करके बैंगल लगाते जाना है देखे आपका इस तरीके से आप बैंगल के उपर बैंगल रखते जाएंगे और व अब देखें हमने पूरे इस तरह से इतना लंबा इसमें कर लिया है एक पैन पॉर्ट का साइज जितना हमने इसकी लंबाई रखी है जो की परफेक्ट होनी चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग अगर ज्यादा कम करना चाहे तो कर सकते है उसके बाद हम इसमें ग्रीन कलर किय की अट्रक्टिव लगीगा और जो हमारी बैंगलस थी नहीं की बैंगलस डिफरेंट डिफरेंट वह थालता है तो इसलिए हम इसमें कलर कर देंगे तो वह एक साल लगेगा इस तरी किसे हम पूरे में कलर कर लेंगे अब देखिए कलरिंग कम्प्रीट हो गई है उसके बाद हम इसका बेस बनाएंगे बेस के लिए हमने एक कार्ट बोर्ड लिया हुआ है उसे हमने सरकल शेप में कट किया अब उसमें हम फैविकॉल लगा के इसके उपर बैंगल का जो अब देखिए पेस्ट हो गया है उसके बाद हम बैंगल में जो हमने बैंगल के पैन पॉर्ड बनाया था उस पर हम काम करना शुरू है आप चाहे तो इसमें डिफरेंट कोई भी लुक देकर इससे अट्रेक्टिव बना सकते है जैसे हमने क्या किया यलो कलर लेकर हमने ग्र डिजाइन बना सकते है यलो से इस तरह से हमने लीज बना ये अब देखिए कहीं हमने क्या कर रहा है रेट कलर से फलार्स बना दिया है यू देखिए बनाना बहुत एज़ी यह आप इससे आसानी से बना सकते हैं सबके गड़ पर पुरानी बैंगल्स होती है हमारी मम्मा की का जाएं गट्टा और उसके लीए आप कोई भी कलर का यूज़ कर सकते हैं एक्रालिक कलर भी यूज़ कर सकते हैं मैं पिर अप्रिट कैलर को इप्छर सकते हैं फैप्रिक कलर का यूज़ कर सकते हैं अब देखे इस तरी के सामने लीफ में कव भी दिये हैं इसे हम इसे असानी से बना सकते हैं और आपको जहां जहां दिखाना है आप वहाँ पर रेड कलर फिल कर सकते हैं रेड की जगह आप दूसरे कलर से भी फ्लार बना सकते हैं जैसे हम यहाँ पर पिंक बना सकते थे जो मतलब यलू से मिलेना हमने वो कलर लेना होगा फ्लार बनाने का इस तरीके से हमने कहीं पहला हुँ एफु ए धीड और दिखाए हैं ऐसे यह आप इसे बना सकते हैं और द совершенно हैं हमारा पैन पॉट रेडि हो गया आप इसे फ्लार पॉट की तरह से भी यूज़ कर सकते हैं तो फ्रेंड आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू